सब्सक्राइब कीजिए TechGuru Mukesh चैनल को और बेल आइकन को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं नाम मुकेश और आप देख रहे हैं TechGuru Mukesh चैनल। दोस्तों, अगर आप करेंटली में कोई शॉप रन कर रहे हैं, जैसे कि mobile shop, internet cyber cafe, कोई आपका ऑफिस है या फिर कोई ट्रैवलिंग एजेंसी है, आप फ्रीलांस हैं या आप स्टूडेंट हैं या फिर आप प्लानिंग कर रहे हैं कोई भी एक शॉप ओपन करने की, तो आपके लिए ये सुनहरा मौका है कि आप irctc के साथ जुड़कर रेलवे टिकटिंग का काम करने का। इसमें आपको पर बुकिंग पे नॉन एसी में बीस रुपये और एसी में चालीस रुपये तक का कमीशन दिया जाता है, जिसकी मदद से आप पर मंथ में चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये कमा सकते हैं। अगर आप फ्रीलांसर हैं या फिर आप स्टूडेंट हैं तो आप इस काम को पार्ट टाइम में भी कर सकते हैं। तो अब बात आती है कि आपको रेलवे की ऑथराइज्ड टिकटिंग एजेंसी कौन प्रोवाइड करेगा। तो मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि इंडियन रेलवे या फिर irctc आपको डायरेक्ट एजेंट नहीं बनाती है। इसके लिए इंडियन रेलवे ने irctc को कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है और irctc ने अपने नीचे बहुत सारे मल्टीपल्स प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स को ऐड कर रखा है, जो आपको एक irctc की ऑथराइज रेलवे की एजेंसी प्रोवाइड करते हैं। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको irctc के जितने भी ऑथराइज प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इनके कंपनी के नाम, इनका कॉन्टैक्ट डिटेल्स, इनके ईमेल आईडी आपको कहां से मिलेगा, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, कितने दिनों में आपको आईडी प्रोवाइड होगी। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि irctc की एक ऑथराइज रेलवे की एजेंसी लेने के लिए आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है वो होने चाहिए। जैसे कि आपके पास आपका आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास आपका पैन कार्ड होना चाहिए, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए, एक फ्रेश ईमेल आईडी और फ्रेश मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आपने कभी भी irctc में यूज़ ना किया हो। इसके साथ साथ अगर आप कोई शॉप या फिर ऑफिस रन कर रहे हैं तो वो ऑफिस या शॉप अगर आपका रेंट का है तो आपके पास रेंट एग्रीमेंट और इलेक्ट्रिसिटी बिल भी होना ज़रूरी है। और अगर जिस भी बिल्डिंग में आपकी शॉप या फिर ऑफिस है वो अगर आपकी खुद की है तो आपको रेंट एग्रीमेंट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपको एक छोटा सा फ़ी अमाउंट जो है वो पे करना होता है, जिसके लिए आप एनईएफटी कर सकते हैं या फिर कैश डिपॉजिट कर सकते हैं उनके करेंट अकाउंट में, या फिर आप उनके करेंट अकाउंट में ऑनलाइन के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं आपको जो आईडी प्रोवाइड होती है वो किस टाइप की आईडी होती है। दोस्तों, पहले सिर्फ डोंगल वाली आईडी चला करती थी, आपको सिर्फ एक डोंगल मिल जाया करता था, उसी से आप मल्टीपल पीसी में लॉगिन कर पाते थे, टिकट बुकिंग का अपना सारा काम कर पाते थे। लेकिन दोस्तों अब सिस्टम्स काफ़ी अपडेट हो गए हैं, अब आपको दो तरह की आईडी प्रोवाइड होती है। फर्स्ट है आपका ओटीपी बेस, जिसमें आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी रेलवे टिकट बुकिंग से जुड़ा हुआ सारा काम कर सकते हैं। और दूसरा है डीएससी यानी कि डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट, एक डोंगल होता है जो आपको प्रोवाइड किया जाता है। आप चाहे तो इन दोनों ऑप्शन को या फिर इन दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन लेकर अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब बात आती है कि जितने भी प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इनके नेम, इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स, इनका ईमेल आईडी आपको कहाँ से मिलेगा, तो ये सारा कुछ बताऊंगा मैं आपको आगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजिकल वीडियोस का लेटेस्ट अपडेट सीधा आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि जितने भी प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इनके कंपनी के नाम, इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स, इनकी ईमेल आईडी हमें कैसे मिल सकता है।
तो अभी मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। यहाँ पर दोस्तों मैंने इस फोल्डर में इस फोल्डर में मैंने यहाँ पे irctc के जो ऑथराइज प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इसका एक पीडीएफ फाइल मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हुआ है। आज तक के डेट में अपडेटेड जितने भी प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उन सब की लिस्ट इस पीडीएफ फाइल में है। एक बार इस फाइल को ओपन कर लेता हूँ मैं और ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी फाइल जो है ये ओपन हो चुकी है और यहाँ पे सबसे ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है IRCTC authorised service providers for agents. इस पीडीएफ फाइल में हमें स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे दो तरह के प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स देखने को मिलेंगे। ये देखिए, फर्स्ट में है list of B to B principal service providers, मतलब कि business to business. B to B में जितने भी प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं ये आपको अपनी वेबसाइट की यूजर आईडी और पासवर्ड प्रोवाइड करते हैं। इसमें क्या होता है, आप irctc के एजेंट तो रहेंगे ही, लेकिन आपको जो भी रेलवे टिकटिंग से जुड़ी हुई बुकिंग का काम करना होगा वो आपको इनकी वेबसाइट पे ही करना होगा। ट्रेन सर्च करने से लेके पेमेंट तक सब कुछ आपको इनकी वेबसाइट से ही करना होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक डिसएडवांटेज है। मान लीजिए अगर इनका सर्वर डाउन होता है, इनकी वेबसाइट में कुछ प्रॉब्लम होती है, तो आप रेलवे बुकिंग का काम नहीं कर पाएंगे जब तक इनकी वेबसाइट सही ना हो जाए। अब इनकी सर्विस कैसी है नहीं है इसके बारे में मैं तो मैं कुछ नहीं बता पाऊंगा, इसीलिए मैं आपको प्रिफर करूंगा आप यहाँ नीचे की तरफ आइए। नीचे की तरफ आप आएंगे तो आपको पेज नंबर फोर में आपको मिल जाएगा, यहाँ पे यहाँ पर आपको मिल जाएगा list of internet cafe scheme ICS principal service provider. अब इस कैटेगरी में जितने भी प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं इनसे आप जो भी irctc की agent id लेंगे तो वो agent id आपको वर्क करेगी डायरेक्ट irctc.co.in की ऑथराइज ऑफिशियल वेबसाइट पे। आपको वहीं पे इनकी आईडी से लॉगिन करनी है। लॉगिन करने के बाद आपको रेलवे टिकट बुकिंग से जुड़ा हुआ सारा काम आपको वहीं पे करना है। अब इसमें मैं आपको कुछ डिटेल्स बारीकी से बता देता हूं। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर इनका सीरियल नंबर है। सीरियल नंबर बेसिकली डिफाइन करता है कि कितने नंबर पे वो कंपनी लिस्टेड है। ये इनकी रैंकिंग नहीं है, बस ये सीरियल नंबर डिफाइन करता है कि कितने नंबर पे वो कंपनी लिस्टेड है। आप इसी के राइट साइड में आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपनी नेम एंड सिटी है। मैं आपको प्रीफर यही करूँगा कि आप जिस भी सिटी से हो आप उसी स्टेट के जो प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उन्हीं से बात कीजिए। जैसे कि मान लीजिए आप कोलकाता से हैं तो कोलकाता में जितने भी प्रिंसिपल irctc के प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं आप उनसे बात कीजिए। जहां तक मुझे लगता है कि वो आपको बेटर सर्विस और बेटर सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। अब इसी में आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको कंपनी का नेम मिल जाता है, उसके बाद आपको यहाँ पे सिटी मिल जाती है। तो कंपनी का नाम और सिटी आपको इसी में मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टिकट टू ट्रिप है तो ये कंपनी लिस्टेड है दिल्ली में, तो दिल्ली से जो भी बंदे हैं वो इनसे ले सकते हैं। यहाँ पे एस सी इन्फोटेक है, इनसे ले सकते हैं। इसी तरह से अगर आप कोलकाता से हैं तो आप यहाँ पे ग्रामीण संचार सोसाइटी कोलकाता से ले सकते हैं। यहाँ पे एक हुगली में भी है कोलकाता में, इनसे ले सकते हैं। अगर आप यूपी से हैं तो यहाँ पे कानपुर में भी एक सुरभि ट्रैवल्स है, आप इनसे ले सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आप यहाँ पे राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको एडमिन ईमेल एड्रेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जितनी भी कंपनियां लिस्टेड है उनके सभी के official email address, email ID आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसी तरह से आप यहाँ पे राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको एडमिन कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको देखने को मिलता है। ये सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऑफिशियल हैं, तो आप इन पे कॉल करेंगे, हो सकता है ये ऑनर का नंबर हो, मैनेजर का नंबर हो या फिर पार्टनर का नंबर हो। इसी के साथ साथ अगर मान लीजिए इसमें से कोई नंबर आपको बंद मिलता है या फिर आउट ऑफ कवरेज मिलता है तो आप यहाँ पे राइट साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको अल्टरनेट कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको ये सारे अल्टरनेटिव कॉन्टैक्ट नंबर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में इतने ही नहीं है, इस लिस्ट में बहुत सारे हैं। आप इस पेज को नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो करीब करीब दो पेज में आईसीएस कैटेगरी में जितने भी प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ये करीब करीब दो पेज का शीट है जिसमें irctc के जितने भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। टोटल मेरे ख्याल से करीब 80 के आसपास में प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं total 80 principal service providers available है इस पीडीएफ फाइल में। दोस्तों इस पीडीएफ फाइल को पाने का आपके पास दो तरीके हैं। पहला कि इस पीडीएफ फाइल को मैंने अपने मेरे टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिया है। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के बाद आपको वहाँ पे पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, वहाँ से इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करके आप अपने मोबाइल फ़ोन या फिर अपने कंप्यूटर, लैपटॉप, जहाँ पे भी आप सूटेबल है वहाँ पर आप इसको ओपन कर सकते हैं। और ओपन करके जो भी आपके नियर बाई में प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर से बात कीजिए और जो भी आपको बेटर सर्विस, बेटर सपोर्ट और बेटर प्राइस में irctc की एजेंसी, irctc की agent id प्रोवाइड करता है, उससे आप सर्विस ले लीजिए। और पर बुकिंग पे नॉन एसी में बीस रुपये और एसी में चालीस रुपये कमीशन कमाते रहिए और अनलिमिटेड टिकट बुक करते रहिए। और दूसरा तरीका है आपको अपने कंप्यूटर या फिर मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम या फिर कोई भी ब्राउज़र जिसमें आप सूटेबल है आप उसको, आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इस एड्रेस बार में आपको यहाँ पे एक वेबसाइट टाइप करनी है, I R C T C dot co dot in. ये वेबसाइट आपको यहाँ पे टाइप कर लेनी है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस पर डायरेक्ट क्लिक करके भी इस वेबसाइट को आप ओपन कर सकते हैं। इस वेबसाइट को, इस वेबसाइट को यहाँ पे एंटर करने के बाद आपको इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। जैसी ही वेबसाइट ओपन हो जाती है आपको इसको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है।
नीचे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है एजेंट्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप एजेंट्स के ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको IRCTC ऑथराइज सर्विस प्रोवाइडर्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने IRCTC के ऑथराइज जितने भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनका पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। तो इस तरह से आपको भी ये फाइल डाउनलोड कर लेनी है। आपको मैंने दोनों ऑप्शन दे दिए हैं, आप चाहे तो इस फाइल को आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो इस वेबसाइट पे आके डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
IRCTC के ऑथराइज प्रिंसिपल सर्विस प्रोवाइडर के अपडेटेड लिस्ट मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिया है। आपको क्या करना है, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, आपको उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है, मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है और वहाँ पे आपको IRCTC के जितने भी प्रिंसिपल एजेंट्स हैं उनकी लिस्ट वाला पीडीएफ फाइल आपको वहाँ पे मिल जाएगा। आपको वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके अपने मोबाइल फ़ोन या फिर अपने कंप्यूटर लैपटॉप में आपको उसको ओपन कर लेना है और जो भी मैंने आपको वीडियो में बताया है उस तरीके से आपको उनसे कांटेक्ट करना है और जो भी कंपनी आपको better service, better customer care support और कम से कम बजट में आपको रेलवे की एजेंसी प्रोवाइड करती है, आपको उनसे वो एजेंसी ले लेनी है और अपना काम आपको स्टार्ट करना है। दोस्तों, जब भी आप एक ऑथराइज IRCTC की रेलवे की एजेंसी ले लेते हैं तो आपके पास भी एक इस तरह का एनवेलप, आपके जो भी आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है उस एड्रेस पे आपको एक इस तरह का एनवेलप भेजा जाएगा। इस एनवेलप में आपको एक वेलकम लेटर होगा, एक आपका सर्टिफिकेट होगा और इसके साथ साथ आपके पास एक इस तरह का DSC डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट का एक डोंगल भी आएगा। इसके थ्रू आप अपने मल्टीपल कंप्यूटर, लैपटॉप और डेस्कटॉप में आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करके आप अपने टिकट बुकिंग का काम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इस DSC, इस डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट, इस डोंगल को सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करना होता है और इसको कैसे इंस्टॉल करना है इसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है। ये वाली, ये वाली वीडियो आप देख लेना, देखकर आपको इसको कैसे इंस्टॉल करना है आप इंस्टॉल करना सीख लेना। और जब भी आप इसको इंस्टॉल कर लेते हो, इंस्टॉल करने के बाद आपको फर्स्ट टिकट कैसे बुक करनी है इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, ये वाली, आप इस वाली वीडियो को देख लेना और इसको देखकर पूरा सीख लेना कि पहली बार agent id लेने के बाद आपको कैसे टिकट बुक करना है। और अगर आपको OTP बेस्ड लॉगिन के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट में बताना, तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा कि आप OTP के थ्रू कैसे आप IRCTC की वेबसाइट पे लॉगिन करेंगे और कैसे आप टिकट बुक करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिनको इस तरह की वीडियो की, इस तरह की जानकारी की सख्त ज़रूरत है। इस वीडियो को लेकर के आपके मन में कोई सवाल, कोई डाउट या फिर कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अपने इंस्टेंटली सवाल और जवाब के लिए आप मुझे मेरी इस इंस्टाग्राम आईडी पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करके डायरेक्ट डीएम के माध्यम से आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दिए हुए बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके ऑन कर लीजिए। और आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजिकल वीडियोस का लेटेस्ट अपडेट सीधा आप तक पहुंचता रहे। तो मैं मिलता हूं आपसे इसी तरह की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।